फूर का ईंकाउंटर फिरसे सबालो के घेरे में आ गया है परिबार का आरोप है कि पलिस ने दिर्शाद को उठाया और गोकसी का आरोपी बताकर एंकाउंटर कर दिया हंगामा मचने के बाद ASP ने घाटमपुर के CEO को इसकी जात सोपी है दिर्शाद के पिता हाजी शमशेर का आरोप है कि मकान और जायदाद को लेकर उनका विवाद चल रहा है इंस्पेक्टर ने दूसरे पक्ष के साथ मिलकर बेटे को फसाने के लिए ऐसा किया है आदाब नमसकार मैती खान आप देख रहे हैं दा लीडर हिंदी गटना किरम कानपुर दिहात का है घाटमपुर थाना चेतर के नौबस्ता के रहने वाले दिर्शाद का एंकाउंटर हुआ है उनके पैर में गोली लगी है मुटबेड में इंस्पेक्टर भी घायल हुए हैं दोनों का अस्पताल में इलाज चल रहा है इस एंकाउंटर को लेकर कानपुर आउटर के पुलिस अधिछक तेज सुरूप सिंग का बयान आया है एसपी ने क्या कहा सुनिए एक बदमास का जिसने पुलिस पर फारिंग कर दी जिससे हमारी इस्पेक्टर घाटमपुर को गोली लगी है पुलिस ने जवाबी अपने बचाव में पारिंग किया जिसमें एक बदमास गायल हो गया और दो मौके से भाग गये जो गायर बदमास से उसके कली पकर लिया गया उसे तुझनती अस्पेक्टार पहुचाया गया और उसके बदमास के कबजे से एक पिश्टल तता बाइक कोई पर मिली तता आम ने साम्मान भी मिला है उससे संबने दो कसी से संबन लेता इसमें जो इस्पेक्टर साहब है वो दोनों का इलाद चल रहा है अस्पतार में बखी इसकी विवेशना की जा रही है चाना पर मुटना पंजेपित कर लिया गया है विवेशना हो रही है सत्यता के आरार पर आगी कारवाई की जाएगी इसमें और कौन सामिल है वो देखा जा रहा है और दूसरी एक है एक प्रातना पर इमेल के माध्यम से इसके बदमास के पिता संसे ने दिया था इस संदल में मैलेज की जाएग्स चित्रा अधिकारी घाटमपुर्पुर्दी है जाएग्स में जो तक परकास में आयाएगे उसके रुशापकारवाई की लेकिन दिल्चस्प बात ये है कि दिल्चाथ का एंकाउंटर होने से करीब तेड़ घंटे पहले यानि साड़े नो बजे उनके पिता हाजी शमशेर ने मुख्यमंतरी डीजीपी राजपाल राजमानवादिकार आयोग और दूसरे अधिकारियों की इसकी शिकायत पृती भेजी थी 85 साल के हाजी शमशेर जो की दिल के मरीज हैं उन्होंने अपनी शिकायत में कहा था कि मेरे बेटे दिर्शाथ को पुलिस ने 3 जुलाई की शाम 7 बजे रास्ते से पकड़ा था जब वे घर का सामान लेने जा रहे थे खबर मिलने पर मैं थाने पहुँचा तो पुलिस ने डाट कर भगा दिया दरसल संपत्ती को लेकर कुछ लोगों के साथ हमारा विवाद है जो की काफी टाकतबर हैं और इस्थानिय पुलिस उसी पक्ष्ट के साथ मिली हुई है हाजी शमशे ने इंस्पेक्टर पर बेहत गंभीर आरोप लगाए है शिकायत में कहा है कि कुछ दिन पहले घाटमपुर के इंस्पेक्टर ने उनके परिबार में तांडव मचाने की धंकी दी थी इसलिए मुझे आशंका है कि मेरे बेटे दिर्शाद की हत्या कर एंकाउंटर का सोरूप दिया जा सकता है मुझे ना तो बेटे की जानकारी है और ना ही उस पर लगाये गए आरोपों की इंस्पेक्टर ने इलाके के दलालों के इशारे पर मेरे परिबार का जीना मुझकिल कर रखा है ऐसे हालात में हमारा परिबार आत्महत्या करने को मजबूर होगा इसलिए को कि पुलिस परिबार के बच्चों जिसमें नाती पोते तक शामिल हैं ऐसे मामलों में फसा रही है जिनका खुलासा नहीं हो पाता है और उनकी जिंदगी बरबाद कर रही है इससे हमारा पूरा परिबार डिप्रेशन में है लेकर इन लोगों ने रुपिया भरा आए खाने में और हाएं कि इनके सारे बच्चे बच्चे को उठा लिया जाए इसलिए सारे बच्चे उठाए जा रहे हाँ की मकान का जगडा था और कल ये हुआ कि पलिस आई और हमारे भाई को घर से सिर्फ नहा की निकले वो और गड़े के आँ जा के पकल ये आए गई पिनकी के घर की डाक्टर है उन्हें के घर के पास में पकल ये जबर जबर से नाम कुछ है उन्हीं के घर से पकला उन्हीं के घर में वो गुज गयते तो उन्हीं के घर से पकले उसमें से कोई जानता था उसको पुलिस वाला उसी ने जा के पकले कि यही है दिल साथ और यहां से ले गए फिर हम लोग को पता चला तब थाने आए हम लोग थाने में पूछा पूरी रात हम लोग 11.11 बज यहां से डौट के गए हैं और थाने वालों नहीं कहा कि यहां नहीं आए हम लोग नहीं लाए है कौन लाया पता करिए आप और चोकी को तो चोकी वालों म नो Eli कि थाने के अंदर जाके आप लोग देखिए अंदर सब संदर किया हो इसलिए तमлагो अंधर भी जा के देखा हो आभी नीकrences को टहलाते रहें इसी तरह के इस परहसान हम लोग है तिंचार लोग फिरते रहे नंव'll suda hea सब लोग दिलसाथ की परवार को मार दूंगा हाजी शमशेर ने तीन जुलाई को ये चिठ्थी घाटमपुर के थाना प्रभारी को भेजी थी जिसकी पिर्ती राज के वरिश अधिकारियों को भेजी गई और उसके बाद दिर्शाद का एंकाउंटर सामने आया है चुकि दिर्शाद के पिता के आरोप बेहत गंभीर हैं तो एसपी ने इस मामले पर जांग विटा दी है एंकाउंटर के बाद भी हाजी शमशेर के परिवार ने पुलिस पर गंभीर आरोप लगाये हैं जिसको लेकर एक बार फिर से पुलिस सबालों के घेरे में आ गई है और कई मानवादिकार कारिकरता इसकी उच इस तरिये जांच की मांग उठा रहे हैं तो इन लोगों ने पुलिस को देख के फाइरिंग शुरू कर दी इस फाइरिंग में पुलिस ने आत्मरचात फाइरिंग की जिसमें एक बदमाज दिल्चात सनब समशेर यह नौबस्ता पूर्वी घाटमूर का रहने वाला है यह घाय लोग है और तता इंस्पक्ट साहब है जो हमारे उनके पैर में गुली लगी है इस बदमाज दो और इसके साथ ही थे वो अंधेरे के लाब उठाकर बागे जिसमें कॉम्मी की जारी तलास की जा रही है उनके गरबतारी के प्रयास की जा रहे है